नमस्कार, स्वागत है आपका बॉलीवुड के गलियारों में और मैं हूं आपके साथ आपकी चुलबुली सी दोस्त सुमन पाल। चलिए शुरुआत करते हैं बॉलीवुड की दुनिया में। बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे Aryan Khan Mumbai cruise drugs case में जमानत मिलने के बाद आज तकरीबन एक महीने के बाद मुंबई के ऑर्थर रोड जेल से रिहा हो गए हैं। शाहरुख खान के अपने काफिले के साथ ही आर्यन खान को लेने खुद आर्थर रोड के जेल पहुंचे थे। और आपको ये भी बता दें कि जेल और शाहरुख खान के घर मन्नत के बाहर बड़ी संख्या में लोग मौजूद थे। आर्थर रोड जेल के अधिकारी के मुताबिक आर्यन खान अपनी रिहाई से बेहद खुश दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने दूसरे कैदियों से मिलकर बात की है और गले भी लगाया है उन्हें। इससे पहले आर्यन ने अधिकारियों से रिहाई का समय पूछा हुआ था और 2 अक्टूबर के छापे गए के बाद ही आर्यन को लंबा वक्त जेल में बिताना पड़ गया था। अब वहीं शाहरुख खान के लाडले के लिए ये बड़ा आसान नहीं था। आगे की राह जो थी वो बहुत ही आसान नहीं थी, क्योंकि आर्यन को सिर्फ जमानत मिली है, केस में छुटकारा नहीं मिला है। जितने भी रिलीज और ऑर्डर्स बॉक्स में होते हैं उन्हें निकालकर जेल के अंदर ऑफिस में ले जाया जाता है। इसके बाद सारे लोगों को उनके नाम बुलाए जाते हैं और उन्हें उनके बैरक से निक-, बाहर निकाल लिया जाता है। उनके पास जेल का जो भी सामान होता है वो जमा कर लिया जाता है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि रिलीज जो हुई है ऑर्डर होते हैं और उसे जेल स्टाफ वेरीफाई करता है। एक बार वेरिफिकेशन पूरा हो जाए तो 10 बजे के करीब जब जेल से खुलता है तब एक कर लोगों को छोड़ने की प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है। फिलहाल आर्यन खान जमानत पर हैं। ढेरों सारी फिल्में और सीरियल में चरित्र भूमिका निभा चुके और जाने माने फिल्मकार हंसल मेहता के ससुर Yusuf Hussain का Corona के संक्रमण के चलते निधन हो गया। आपको बता दें कि उन्होंने दिल चाहता है, विवाह, धूम और क्रिश, ओम साई गॉड ऐसी ही कई फिल्मों में काम किया है। आपको ये भी बता देते हैं कि इसके अलावा वे कई लोकप्रिय धारावाहिक में भी नजर आए हैं। छोटे पर्दे और एक चरित्र कलाकार के तौर पर अपनी अलग पहचान बनाई। Yusuf Hussain के दामाद हंसल मेहता ने भी ट्वीट कर अपने ससुर को भावनी श्रद्धांजलि देते हुए लिखा है कि कैसे जब वे आर्थिक तंगी के दौर में गुजर रहे थे, उनका करियर लगभग खत्म हो चुका था और उनके पास फिल्म शहीद बनाने के पैसे तक नहीं थे। ऐसे में उनके ससुर Yusuf Hussain ने फौरन के चेक साइन कर फिल्म शहीद शाहिद बनाने की मदद की थी और इसके साथ ही जिसके बाद उनके फिल्म को पूरा कर लिया गया था। मनोज वाजपेयी ने भी सोशल मीडिया के जरिए Yusuf Hussain की मौत पर गहरा दुख जताते हुए हंसल मेहता और उनकी पत्नी शफीना हुसैन को दिलासा दिया है।
टेलीविजन की मशहूर हस्ती और विजय अनुषा दांडेकर की शुक्रवार को अपने एक्स बॉयफ्रेंड करण कुंद्रा के अप्रत्यक्ष रूप से ताना मारते हुए सच और झूठ के बारे में बात की है। आपको बता दें कि हाल ही में करण ने बिग बॉस 15 में अपने ब्रेकअप पर चर्चा की थी और वहीं अपने इंस्टाग्राम स्टोरीज पर अनुष्का और अनुषा और एक लंबा पोस्ट साझा किया था, जिसमें उन्होंने पूरी सच्चाई के बारे में लिखा था। दरअसल अनुषा ने सिंगर ब्रिटनी स्पीयर्स द्वारा एक पोस्ट को फिर से साझा किया, जिसमें उन्होंने इस पोस्ट को लेकर तस्वीरें भी शेयर की हैं और इस पर लिखा है कि बड़े होने की मजेदार बात है, आपकी आंखों की रोशनी कमजोर होने लगती है, लेकिन लोगों के माध्यम से देखने की अपनी जो क्षमता है वो बेहतर हो जाती है। अनुषा ने अपने पोस्ट के साथ ही लिखा है कि मैं इसे देखने के बाद महसूस कर रही हूँ कि मैं सचमुच बहुत कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन मैं सम्मानपूर्वक अपनी शांति और विवेक बनाए रखूंगी, क्योंकि मैं धोखेबाज जीवन में बेहतर से बेहतर हूँ और मैं आप सभी महिलाओं और पुरुषों से बात कर रही हूँ जो खुद को काम आंकते हैं और इसके साथ ही मानते हैं कि आप कम लायक हैं। बस पता है कि बार झूठ कोई शुरू करता है तो वो केवल खुद को उनके जाल में उलझ सा जाता है। उसे ये महसूस करने पड़ता है कि एकमात्र रास्ता सच है और मेरे पास मेरा है और मैं पूरी सच्चाई जानती हूँ। दूसरी ओर ये जानना भी खेल कैसे खेला जाता है या मास्टरमाइंड कहलाना कोई गर्व की बात नहीं होती है। वहीं हाल ही में बिग बॉस 15 के घर में करण ने शमिता शेट्टी से कहा, लॉकडाउन के वक्त मेरे साथ एक ही समय में बहुत सी चीजें हुई हैं। आपको बता दें कि साल 2020 में अलग होने से पहले ही अनुषा और करण लगभग साढ़े तीन साल तक रिलेशनशिप में थे।